जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, A can do certain work in same time in B and C together. मतलब एक काम को करते हैं, जितना टाइम ए लेगा उतना ही टाइम बी और सी लेते हैं। यानी कि ए दे रखा है ये आपका और बी प्लस का सी दे रखा है। ये अगर वन डे लेगा तो ये भी वन डे लेगा, यानी कि टाइम का रेशो दे रखा है मुझे। अगर मैं इन दोनों का एलसीएम लूँ तो मेरे पास वन ही आएगा, यानी मेरे पास वर्क यूनिट भी इनका वन वन आएगा। यानी चाहे आप टाइम की बात करो चाहे वर्क की बात करो, दोनों का सेम सेम आएगा। इसके बाद इसने कहा है if A and B together can could do the work in ten days, यानी कि यहाँ पर दे रखा है मुझे कि भाई जो मेरे पास दे रखा है ए और दे रखा है आपका बी, वो इस काम को टेन डेज में करते हैं। फिर दे रखा है यहाँ आपका सी, सी कितने में करता है आपका फिफ्टीन डेज में करता है, यानी सी जो है वो आपका फिफ्टी डेज में, सॉरी फिफ्टी डेज में लेता है। एलसीएम जो आएगा वो आएगा फिफ्टी। इसको मैं इसको डिवाइड करूँगा तो ये मेरे पास कितना आ जाएगा फाइव यूनिट, ये कितना हो जाएगा मेरे पास वन यूनिट। यानी कि ए और बी मिलकर एक दिन में फाइव यूनिट काम करते हैं और सी अकेला एक दिन में एक यूनिट काम करता है। अगर मैं ये काम तीनों से कराऊँ, नहीं ए प्लस का बी प्लस का सी से, तो टोटल कितना है मेरे पास फिफ्टी, टोटल फिफ्टी वर्क है। ये कितना करता है मेरे पास में ए बी फाइव यूनिट, और ये मेरे पास ए सी कितना करता है वन यूनिट, तो दोनों मिला के सिक्स यूनिट काम करते हैं। यानी कि अगर मैं इसको डिवाइड करूँ तो मेरे पास कितना आएगा आपका ये ट्वेंटी फाइव बाय में थ्री डेज, यानी कि ए बी सी तीनों मिलके कितना टाइम लेते हैं ट्वेंटी फाइव बाय में थ्री डेज लेते हैं। अब देखते हैं जरा इसको, अगर मैं इसको टोटल करूं तो ये मेरे पास टोटल वर्क कितना है वन है, और इनकी efficiency कितनी वन प्लस का वन टू। अगर मैं इसको डिवाइड करूँ, वन को टू से डिवाइड करूँ तो मेरे पास कुछ टाइम आएगा, जबकि ये क्या कहा, ये ए प्लस का बी प्लस का सी तीनों मिलके कितना करते हैं, इस काम को ट्वेंटी फाइव बाय थ्री डेज में कंप्लीट करते हैं। यानी कि अगर इसे फिफ्टी बाय में आपका थ्री से मल्टीप्लाई करूँगा तो ये मेरा क्या बन जाएगा आपका टोटल मेरे पास में टाइम आ जाएगा ट्वेंटी फाइव बाय में थ्री। तो मुझे क्या निकालनी है, मैंने इसको इससे मल्टीप्लाई कर दिया तो मेरे पास में ए की efficiency, एक ए का टाइम आ गया, सॉरी ए कितना करता है फिफ्टी बाय में थ्री डेज में इस पूरे काम करता है। तो यहाँ पर देखिए ए प्लस का बी जो टेन दे रखा है, अगर मैं यहाँ पर ए और ले लूँ तो ए कितना लेता है फिफ्टी बाय में थ्री डेज लेता है। तो इसको अगर मैं इससे डिवाइड करूँगा तो ये कितना यूनिट काम करेगा, थ्री यूनिट काम करेगा। कौन करेगा, ए अकेला एक दिन में तीन यूनिट काम करेगा, और जब ए और बी मिलते हैं दोनों कितना यूनिट काम करते हैं पाँच, तो दोनों का जो डिफरेंस होगा यानी टू, और वो टू यूनिट काम किसका होगा मेरा बी का, और मुझे पूरा काम किससे कराना है बी से कराना है। काम मुझे पता है कितना मेरा फिफ्टी, और मुझे ये काम पूरा बी से कराना है, तो फिफ्टी बाय में कितना टू, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा मेरे पास में आपका ट्वेंटी फाइव डेज। तो ट्वेंटी फाइव डेज में ये पूरा पूरा काम कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन जो सी होगा वो इस क्वेश्चन का करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आएगा। जय हिंद, जय भारत।